है। कि तो हम लोगों ने लांस क्लस्ट आरगन प्लेन के बारे में उठ्टी इस किया था और पोलर प्रेजनेशन रइक है अरगन प्लेन क्या होता है क्या होता अरगन प्लेन बोले इसके जैसे की जैसे तो artistic जैसे हो झींड ही ऑबंपर अठीक है इस इस मी तो हम्हें arguments मिलते हैं तो Cartesian plane या xy plane या coordinate plane अब कुछ भी बोलो अरगन plane बोल लो ठीक है एक ही बात है ठीक है और complex number क्या होता है अरगन plane में जो complex number वोता है वो point होता है ठीक है जैसे कि यह point है 2,4 इसे हम complex number के form में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बोलो बोलो क्या लिखेंगे नमन तो प्लस फोर आए तो प्लस फोर आई और रिश्व आप मुझे इसका बताऊ नमब भी इसको अगर हम कॉंपलेक्स फॉम में लिखेंगे कैसे लिखेंगे स्थी माइनस तू ब्लस 3 लिखर स्थिए त्री वहाद बढ़िया अच्छा नमन बता deriv उसका माइनस फाइव माइनस टू आई हम इस तरह से से कॉंप्लेक्स फॉर्म में लिखेंगे और फिर हम इस पॉइंट को लेते हैं बताओ इसको कैसे लिखेंगे रिशब बताओ है ए वान माइनस टुइव ओके यह हो गया कम्баq सकती है इसका मतलब है इसमी मäें मोझ्यूब हर पॉइंट कॉंप्लेक्स नमबर है ठीक है तो रिल नंबर कहां लाई करता है सब्सक्राइब अ करते हैं सब्सक्षा खोडुम को सब्सक्राइब सब्सक्राइब real number भी complex number है ठीक है अच्छा ठीक हम लोगों ने last class जो बे discuss किया था ठीक है उसको मैं हलका सा touch up दे रहा हूं और कुछी नहीं कर रहा हूं यहां पर अच्छा उसके अलावा हमने पढ़ा था कोई भी complex number को कोई भी complex number को जिसे हम x plus i y बोलते हैं उसमें x क्या होता है real real of zat real number and why क्या होता है कि हम्हां इमाजिनरी हाँ यह हमने पढ़ा था उसके बाद हमने पढ़ा था modulus ठीक है हमने पढ़ा था modulus पढ़ा था modulus हम कैसे निकालते थे modulus का मतलब है हम z का m Schnicks complex number का mod निकाल रहे हैं complex number का mod को हम हम और से भी रिप्रेजन करते हैं और उसके लिए एक फॉर्मूला होता है वो क्या होता है रिश्व root x square plus y square ओके यह formula था अच्छा उसके बाद यह तो formula हो गया उसके argument argument निकालने के लिए argument निकालने के लिए हम यहाँ पे एक formula use करते थे 10 theta 10 theta is equals what y by x यह formula use करते थे अच्छा अब इस formula में एक और बात मैंने आपको सिखाया था वो है argument मतलब angle अब angle कौन से quadrant का लेना है वो भी तो matter करता है अगर हम बात करें about the first quadrant तो हम उस angle को क्या लिखते हैं रिशब sir x positive or y positive ने ने वो तो अब point के coordinates के बारे में बोल रहे हूं वो नहीं पूछ रहा हूं मैं पूछ रहा हूं हम angle को क्या लेंगे यह जो angle है मालो यह point है अब यह point को मैं x axis के origin के साथ अगर जोड़ो तो जो line segment बन रहा है वह x axis से कितने degree में inclined है उससे हम बोलते है ठीटा अगर वह first quadrant में तो ठीटा लेगिन अगर वह fourth quadrant में है मालो यह point P और यह मालो point P पी आप पी वन मान लेते हैं इसको let it be P1 ठीक है तो फिर इसका जो value है नमन कितना होना चाहिए है माइनस टीटा माइनस टेटा गुड माइनस टेटा अच्छा अगर वह second quadrant में point P जो है वह second quadrant में है मैं इस point 3 ले लेता हूं P3 ठीक है यह पी 3 तो यह फिर x-axis की साथ कितना एंगल बना रहे हैं नमन माइनस टीटा ओके 180 माइनस टीटा 180 माइनस टीटा अच्छा अब आप लोग को यह डाउट था कि अगर वह third quadrant में हुआ तो हम उसे कैसे represent करेंगे let it be P4 यह point P4 है और वह x-axis के साथ कितना एंगल बना है ठीक है यह common है मैंने आपको last class बोला था इसे हम 180 प्लस टीटा बोल सकते हैं एक और तरीका है इसको बोलने का वह है जो आपको second quadrant में में मिल रहा है उसी का negative उसी का negative है मतलब यह ऐसे समाझ सकते हो जैसे यहां first quadrant में अगर वह ठीटा है fourth quadrant में वह minus ठीटा हो गया ना उसी तरह से यहाँ second quadrant में पाई-वाइनस ठीटा है तो third quadrant में वह minus of पाई-वाइनस ठीटा होगे मतलब यहां जो है उसी का निगडिव इदर इदर जो है उसी का निगडिव इदर आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं तो हम इसको भी यूज कर सकते हैं अगर आप इसको यूज़ करते हो तो ncrt रिजल्ट के साथ मैच करेगा आपका एंसर ओके तो हम ऐसे कर सकते हैं तो सपोज हम कुछ सम्स देखते हैं मेरे पास कुछ सम्स है निक देखते हैं अब बहुँ हम कुछ सम्स लेते हैं यहाँ पर जैसे कि एक मिनिट सबस्थ माइनस रूट थ्री और माइनस आई हम एक सम लेते हैं चीग है सबस्थ और हम इस सम का मोडियूलस निकालेंगे हम इस सम पर अर्ग्यूमेंट सिखेंगे और हम इसका पोलर फॉर्म भी निकाल के देखेंगे ठीक है चलो शुरू करते हैं तो इतनी देर अब उसके बीजे भाग रहे थे इस वोड़ रहा था एक्चिली बहुत ज्यादा बढ़ा थे चलो अब आगे मैं आपको एक एक्जांपल के साथ इस सेंग कंसेप्ट को समझाता हूं ठीक है यह जो हमने अ इंगल्स वाले बात किये न यह फीगर आप ध्यान से देखो कौन से क्वाडरें में पहले उसको डेटेक्ट कर लेंगे ठीक है अभी यहां पर देखो अगर हां बोलो रियल वैलुव निगरिव एक बर डिसकस कर सकते हैं वाप में थार्ड कोडरिन हां थार्ड कोडरिन हां जी इसलिए मैंने बता है सेकंड क्वाडरिन में आपको जो एंगल मिलेगा थार्ड क्वाडरिन में उसी का निगटिव मिलेगा गर कि-एय now KeessAekh pasti में आपको थेटा मल रहा तो फौर्थ कवाइट मैं आप यह रहे हो माइनस टेडा ना वही सेम यहां भी उसका करो सैकंट में आपको जो सेकेंड ला रहा तो यह सीम चीज अगर यह फॉर्स्ट का निगेटिव फॉर्ट होता है ठीक है उसी तरह सेकेंड का निगेटिव थर्ड होता है ओवर इतना से याद रखो चलो हम कुछ सम्स करते हैं और देखते हैं यह मैंने एक सम लिया मैं इस सम में आपको मॉडियूलस दिखाऊंगा अर सुप्रेश और वाइ माइनस वन दोनों निगेटिव है इसका मतलब हम यहां पर यह जो है हीर है यह जड़ इक्वल्स माइनस रूट ओवर ट्री माइनस आई लाई इन थर्ड क्वाद्रेंट ओके लाइन थर्ड क्वाद्रेंट यह complex नंबर जो है वह थर्ड क्वाद्र में लाइक करता है आप इसको यहाँ पर Z करके mention कर देना पहले शुरू में अगर नहीं है तो let करके mention let Z is equal to minus root 3 minus 1 ऐसे mention कर देना अच्छा अब सबसे पहले हम निकालते हैं क्या mod mod.com कैसे represent करते हैं R से ठीक है और दूसरा representation क्या है mod of Z ऐसे भी बोल सकते हैं और फॉर्मूला क्या है रूट ओवर X स्क्वेर प्लस Y स्क्वेर ठीक है यह फॉर्मूला है इसमें वालो डाल देते हैं X का वाल्यू है माइनस रूट ट्री य का वाल्यू है माइनस वन स्क्वेर करते हैं थ्री प्लस ओन फोर ऑजाएगा रूट फोर रूट फोर मतलब तू और मैंने आपको समझाया था इसका रीजन क्या था क्या था रिश्व रिजन मॉडूलास पॉजितिव क्यों होते हैं हर força कि ये लेंद्ध है किसका लेंथ किसका लेंद्ध है किसका लेंथ है ओरीज़िन से किसका कहनू और उरी चीमी crash को सबादाए ने का यह वराइट यह माइनस रूट ए ईस तुक्लाइट शाओ थैर विए-वर। इस प्वाइट Katya ठोरिए थमा Total इस पॉइंट को यह जो पॉइंट है यह मैने सुरुट करने पर आपको प्लस टू लिखना निगरिव नहीं लिखना है वह हमेशा जीरो से ज्यादा ही होगा तो यह अपने देखा मौर्ड कैसे निकाला जाता है second अब हम चलते argument के तरह तो argument के लिए मैंने आपको क्या बोला था अब निकालो 10 theta 10 theta के लिए मैंने आपको formula दिया था y by x ठीक है y by x अच्छा अभी y by x में value डालते है y कितना minus 1 और x minus root 3 तो आपको क्या मिला 1 by root 3 अच्छा इफ 10 theta is 1 by root 3 so 1 by root 3 के जगह मैं क्या लिख सकता हूं यह वैलू का बाता है 10 30 30 को हम कैसे लिखेंगे 5 by 6 because 5 means 180 by 6 तो डिवाइड करने पर 30 आता है तो पाई भाई 6 ऐकि मैंने आप लोगों सारा चीच मैंने लास्ट लास भिका था सा पाइ मेंस बन एक्ती पाई बैट्स की नाइन्टी पाइबई थी मतलब 60 पाई फॉर मतलब 45 पाई बढई भाई पाई पाई आ शीक्स मतलब 30 2 pi मतलब 2 pi मतलब 360 और उसके बाद ये बताओ 3 times pi by 2 pi by 2 means what? pi by 2 by 2 by 2 pi by 2 means 90 270 270 ठीक है ये याद रखो इतना याद रखो ना pi 180 होता है 180 को आफोर से डिवाइट करें तो आपको कितना मिलता है बस उतना याद रखो तो याद हो जाएगे तो जो भी हो हमें यहाँ पे मिला है 1 by root 3 तो हमने यहाँ पे 1 by root 3 लेका बड़ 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 ये हम कौन से quadrant की studies कर रहे है कौन सा quadrant में था हमारा complex number third quadrant third quadrant में हम theta को कैसे लिखेंगे बताओ इसको reasoning करेंगे theta minus pi theta minus pi हाँ बोल सकता है तो हम इसको reasoning करेंगे reasoning कैसे करेंगे लिखेंगे since this theta lie in third quadrant quadrant therefore 10 theta is 10 of आपने क्या बोला आपने क्या बोला theta minus pi और theta हमारे पास कितना है pi by 6 pi by 6 minus pi अब कैसे हुआ क्योंकि मैंने आपको अभी third quadrant के बारे में क्या समझाया second quadrant में अगर कोई point है point P is in second quadrant तो हम इसे लिखते है pi minus 6 pi minus theta लेगिन वह point अगर suppose third quadrant में है suppose P1 is third quadrant तो हम इसे लिखें उसी का negative minus of pi minus theta इसको bracket open करोगे तो minus of pi minus theta का bracket open करने से होता theta minus pi तो हम ये value use कर रहे है यहापे theta minus pi both side up 10 theta remove कर दो तो आपको theta का value मिल जाएगा what theta is कितना solve करोगे तो minus 5 pi by 6 minus 5 by 6 ये हो गया argument तो हम या लिख तो therefore argument equals minus 5 pi by 6 over तो अभी मैंने आपको argument निकाला भी सिखा दिया argument clear हो गया yes चलो argument clear अब हम आगे बढ़ते हैं किस पे polar form ठीक है अभी polar form of any complex number ठीक है polar form ठीक है polar form अब देखो polar form क्या होता है z is equals r times मैं ब्राकट में ले लेता हूं cos theta plus i time sin theta यह होता है न polar form तो हम r और theta दोनों ही जानते हैं तो बस इसमें substitute कर दो आर टू था अग्योट है अग्योट है अग्योट है यह हमें हूँ अग्योट है इस तरह आप complex number को लिखोगे लग्योट है यह आपका एंसर है ओके तो मैं आपको तीनों चीज़े सिखा दिया है modulus करना, argument निकालना, polar form बनाना, ठीक है, तो चलो, अब हम थोड़े अलग type के sums, दो sum हम देखेंगे, ठीक है, अलग से, for example, आपको यहाँ पे complex number दिया गया है, suppose मैं complex number लेता हूँ, complex number is but, suppose minus 3, ठीक है, यह हमें complex number है, minus 3, अब minus 3 ले सकते हो, minus 2 लिख सकते हो, minus 1, minus 5, minus 7, minus 2, जो भी वो एक negative constant है, negative constant, ध्यार रखना, negative constant, real number, okay, real number, iota number नहीं, real number, तो minus 3 मैंने एक number लिया यहाँ पे, अब मुझे इसको, इसका तीन चीज करना है, एक तो मुझे इसका argument करना है, और इसको हम polar form में भी arrange करेंगे, तो start करतें चलो, तो सबसे पहले, मैं इसको अगर complete complex number के form में लिखना चाहूँ, तो क्या लिखूँगा मैं, कौन सा part missing है, minus 3 plus 0, minus 3 plus 0, 0i, है न, real part present है, imaginary part missing था, इसलिए उसका coefficient 0 लगाके, यहां print कर दिया हमने, ठीक है, तो अभी हमारा complex number है, अब आपको इसको देखना है, और अगर मैं बोलो, भाई, मुझे इसको point को यहां प्लॉट करना है, हाँ, इस complex number को मुझे coordinate के form में लिखना है, तो मैं क्या लिखूँगा, coordinate में मैं इसको कैसे read करूँ, minus 3, 0, बोलो, कौन से location में लाई करेगा, मैं आपको recall करा दू, ठीक है, दिमाग में इतना दवाब मत डालो, x-axis, x-axis, ठीक है, x-axis बहुत अच्छा बात है, बट इसमें भी तो बात है, मैं x-axis का right side लू या left side लू, left side, left side, क्योंकि यहां एपसी से negative है, ठीक है, x, y जब होता है, तो x-axis में लाई करता है, 0, y type का point होता है, 0, y, 0, y type का point होता है, तो y-axis में लाई करता है, अब यह point x, y type का है, इसलिए x-axis में लाई करेगा, बट एक्सिस का negative है, इसलिए यह left side में लाई करेगा, यहां पर, ठीक है, जब ऐसा कोई point मिलता है ठीक है ऐसा कोई point मिलता है तब आपको इतना मैनत नहीं करना आपको सिर्फ एक ही चीज में मैनत करना है वो है इसका argument sorry mod ठीक है mod of z mod of z का formula क्या था x2-3 है लेगिन y में value डालके क्या करेंगा वो तो 0 है है नहीं डालने से भी चलता है तो आप इसको simply माइनस री का स्कुवैर माइनस मी का स्कुवैर करें कितना आयेगा यहाएगा नाइन नाइन इन आएगा टीक है तो इसे आप नैन कर दो हो टीक है 9 कर दो तो 9.2 नाइन आम आप नारें का रूट कर दो кो उपको ए अभ जाहिए नहीं मैं इसक Canada ऐसा करता हूं कि square और root को काट लेता हूं मेरे को minus three मिलेगा यह wrong है बिकस मैंने आपको पहली बूलाता जो mod है वो positive होता है negative नहीं होता है तो यह way of calculation गलत है इसलिए first square करो square करने के बाद आप root को solve करो ताकि आपको positive मिले ठीक है बात समझ माया इसमें doubt नहीं है न तो यह calculation का तरीका अब समझ गए यह मैंने mod निकाल लिया अच्छा अब आगे argument निकालने का concept अब देखो since since complex number equals minus three plus zero i यह फिर i0 lie lie in the negative part of x-axis ठीक ध्यान देना यह तरीका एकदम अलग है इसलिए इसको इसको कैसे लिख रहा हूं मैं देखो आप यह मत सोच नहीं मैं उस सब्सक्राइब यह वैसे नहीं किया जाता इसको करने का तरीका ऐसे है कि आप पहले इसको detect करो इसका position detect करो हमने यह position detect कर लिया कि यह x-axis का negative side में लाई करता है यह हमारे पास diagram है x-axis का negative side में लाई करता है that's why that's why that's why argument या फर theta theta is what minus pi diagram से समझते हैं why minus pi देखो diagram के accordingly इसे बोला जाता है zero degree ओके यह zero degree है यह होता है minus pi note करना यह होता है 90 और यह होता है minus 90 ओके ध्यान देना जो complex number complex number के accordingly जो मतलब axis है axis का यह just first axis में x-axis का जो पार्ट है वो zero degree है और यह right side में sorry left side में x-axis 180 degree show करता है negative 180 sorry negative 180 show करता है और उपर y-axis 90 शो करता है positive 90 और y-axis का नीचे वाला देर्फोर अर्गूमेंट इस वानिटी आया समझ में हम हम इसका polar form करते हैं कुछ पूछोगे नमन नो सुख आच्छा ठीक है polar form polar form polar form क्या होता है polar form होता है r times of cos theta plus i times of sin theta यह ऐसा कुछ होता है न तो इसमें हम just in respective values जाल देते हैं respective values हम जैसे r हमने कितना निकाला है 3 निकाला है ठीटा हमें कितना मिला 180 मिला है फिर i sin theta sin theta sin theta कितना है theta 180 है बस over यह हमारा polar form बन गया अब चलो कुछ और सम हम लेते हैं अभी मान लो हमारे पास आता complex number is like 15 हमारे पास आता 15 ठीक है अब यह 15 हमारा complex number है बड़ यह तो real number है तो कोई issue नहीं है complex number बना देते हैं इसको इसमें iota add कर देता है बड़ आयोटा ही नहीं कैसे add करेंगे जीरो आई ठीक है अब इसको अगर हम cardison form में लिखें तो हमें क्या लिखना होगा क्या लिखना होगा 15,0 अब मेरे को यह बताओ यह कहां लाई करेंगा नमन बताओ यह कहां लाई करेंगा ने खते हैं जीरोगी अनुयीड इक बताओ अननु ने पर आता है निगसय अटिप के आता है और निगेटिव वाईक सिस माइनस 90 पे आता है और निगड़िव यखे स्मिनस्ति ए अता है एकसिस माइनऍस एंसे निगोटा वाइक सिस माइनू निगरी पर आता हैfound诃 बस इतना आप याद रख लो अगर यह point x-axis positive part बेद तो यहां पर argument है 0 और modulus जो आप निकालोगे वो तो root over x square प्लस y square करोगे x square है 15 square और y square 0 है तो उसको नहीं लिखने से भी चलेगा कोई दिक्कत निए और अगर आपको doubt लगे तो लिख के एक बार कर लो ठीक है तो finally आपको root over 15 square मिल रहा है जो square और कटने के बाद तो आपको 15 मिलेगा तो यह आपको mod मिल गया और argument भी मिल गया आपको अब आप polar form जब लिखोगे तो आप क्या लिखोगे polar form में r times cost मैं direct लिख लो क्योंकि मेरे को r पता है तो r is 15 15 times cost of 0 degree ठीक है प्लस i times sign of 0 degree बस यह हमारा answer आ गया ठी इस तरह से अभी suppose मैं कोई एक और complex number लेता हूं suppose इस बार complex number है हमारे पास minus 2i यह हमारा complex number है ठीक है तो लेकिन complex number में तो imaginary part भी होता लेकिन वो तो है नहीं आपे तो हमें काम करते हैं imaginary imaginary part नहीं इमेजनरी पार्ट तो यह है real part भी होता है मेरी कहने का मतलब अब real part भी होना चाहिए था लेकिन वो तो है नहीं इसमें तो real part को हम ले लेते हैं जीरो और इमेजनरी पार्ट को सीम रखते हैं तो यह हो गया हमारा complex number complete अब मैं इसको Cartesian form में लिखना चाहता हूं तो Cartesian form मतलब argon plane में अगर मैं इसको डालना चाहो तो यह point क्या बोलेगा इसको मतलब कोडिनेट के हमें कैसे रीट करेंगे जीरो कॉमा माइनस तू जीरो कॉमा माइनस तू रीट करेंगा और यह कहां लाई करेगा रिशब सर नेगेटिव साइड ऑफ वाई एक्सिस हां मतलब यहां पर तो नेगेटिव साइड ऑफ वाई एक्सिस यहां लाई करेगा तो फिर हम इसको लिखेंगे सिन्स जैड एक्वाल जीरो माइनस तू आई लाई ओन निगेटिव पार्ट ऑफ वाई एक्सिस इन दा आर्गन प्लेइन आर्गन प्लेइन चीक है आपका डिसन प्लेइन भी बोल सकते हो बट हम तॉपिक में अगर आर्गन प्लेइन ही पढ़ रहे हमारे टॉपिक का नाम यह यह तो हम आर्गन प्लेइन ही बोलते हैं इसको काटिसन प्लेइन को कोई दिकत नहीं है अच्छा तो सिंस यह आर्गन प्लेइन का वाई एक्सिस का निगेटिव पार्ट में लाई करता है इस बज़े से यहां जो अर्ग्यूमेंट बनेगा ठीटा बनेगा वो क्या बन इसका मतलब हमें मिलेगा माइनस नाइंटी माइनस नाइंटी तो अर्ग्यूमेंट हमें मिल गया अच्छा अब मोड्मोड निकालते हैं मौड कैसे निकालते हैं रूट ओवर रूट ओवर एक्सक्वएर प्लस य क्वेर चीगऑ अब x तो 0 है तो x लिखना mandatory नहीं है आप सिर्फ y square में वालू डाल दो तो y कितना है minus 2 तो minus 2 का square अब मैंने आपको calculation के एक तरीका बोला था अब पहले square करो ठीक है direct square root मत कटो उससे negative आएगा और जो mod होता है वो कभी भी negative नहीं होता है तो इसलिए आप पहले square करो जिससे आपको 4 मिलेगा देन अपरूट करो तो इससे आपको 2 मिलेगा ठीक है इस तरह से अब इसे शो करो तो आपको यहां पर mod भी मिल चुक है अर्ग्यूमेंट में मिल चुक है अब आप complex polar form आप बनाओ polar form तो z is equals two times of cos theta cos theta theta हमारे पास है minus pi by two plus zero sorry plus i sin theta i sin theta तो यह हो गया हमारा polar form ओके अब यही पर अगर मैं एक और example लो एक और example लो suppose हम example लेते हैं इस बार complex नंबर लेते हैं 5i ठीक है यह फर 50i suppose लेते हैं 50i अब 50i को अगर fully complex form में लिखे तो इसमें हमें real portion को add करना पड़ेगा सिर्फ हमारे पास आयोटा पार्ट है बड़ रियल पार्ट नहीं है तो लेट दा रियल पार्ट भी जीरो ठीक है ही नहीं न तो जीरो अच्छा अब इसी पांट को मैं आर्गन प्लीन में रिप्रेजन करों तो कैसे करूंगा क्या लिखे हैं उसके लिए को जीरो कॉमा फिफ्टेंगे का जीरो कॉमा फिफ्टें मतल быть य एक सिसमेे लाई करेगा जीरो झामा फिफ्टेंगे यह एक सिसका पॉजिटी पार्ट मैं लाई करेगा तो तो सिंस्प्रेज़ यह जीरीव लाई-द फार्ट ऑफफ य спасes इन द आर्गन प्लीन इन द आर्गन प्लीन है टेरफोर थीटा इस अब दिखो य एक्सिस का पॉजिदी पाट क्या 90 और निगटिव पाट मैनस 90 x-axis का पॉजिदी पर्ट 0 x-axis का निगटिव पाट 180 बस इतना याद रखो तो यह point अभी y axis का positive part में, that's why 90, argument मिल गया, mod भी निकाल सकते हो आप, ठीक है, mod, mod कैसे बोलते हैं, z, mod of z, या फिर r, ठीक है, root over x square plus y square, तो हमारे पास तो सरफ y square है, तो हम x square पे value नहीं डालने से भी चलेगा, सब्सक्राइब, तो हम 50 का square बोलते हैं, मतलब हमें मिलेगा 50, ठीक है, तो 50 मिल गया, बस आप पोलर फॉर्म लिख लो, पोलर फॉर्म, तो पोलर फॉर्म यहां पर बोल देते हैं, कितना है पोलर फॉर्म, z is पहले mod, फिर cos theta, theta है, pi by 2, plus i times sin theta, और theta यहां पर है, अगें, pi by 2, that's it, चीक है, clear हो गया, अब कोई डाउट नहीं होगा आप लोगो, जीरो का example दीजिए, जीरो, जीरो मतलब, complex number सिर्व जीरो है, ने, positive part of x-axis, आप positive part of x-axis, तो positive part of x-axis का अगर हम point ले, तो हम ऐसे ले सकते हैं, जैसे कि, z is equals to 2, z is equals to 7, z is equals to 1 ले लिया, z is equals to 3 ले लिया, z is equals to 100 ले लिया, 100 ले लिया, यह सब, यह सब positive part of x-axis होगा, उसमें argument हमेशा 0 degree ही मिलेगा, okay, clear? क्योंकि अगर हम इसको complex number का form बना है, तो मुझे 0 आई, इसमें add करना पड़ेगा, 0 आई, सब जगे, 0 आई, plus 0 आई, plus 0 आई, मतलब, हम Cartesian plane में जब इसको, इन सारे points को लिखेंगे, तो वो, x, 0 type का point होगा, जो कि x-axis के positive part में, और x-axis का positive part, 0 degree को represent करता है, और negative part 180 degree को represent करता है, लेकिन ये तो positive है, इसलिए ये 0 degree ही, हमें argument मिलेगा, okay? तो उसका polar form में होजाएगा, polar form, आच्छा चलो, कोई एक एक ग्जामपल लेता है, चलो first वाला, ठीक है, first वाला, तो first वाले में, अगर आप, हम, r निकालते हैं, r क्योंगा, root over, x square plus y square, y तो इसमें fix 0 है, y डाल के फायदा नहीं है, max का वालू डालता हूं इसमें, तो root over 2 square, square root कड़ी गया, तो 2 आया, तो mod में 2 मिला, इसमें कोई डाउट रिशाब, नहीं सर्, तो अब हम polar form करते हैं, polar form, ठीक है, तो polar form में, हमारा formula क्या होता है, r times, cos theta, plus i times, sin theta, यह हमारा formula है, अब r पे 2 डालो, theta पे 0 degree डालो, over, तो r पे हम डालते 2, और theta पे आप डालो, 0 degree, plus i sin 0 degree, यह हमारा answer है, अब इसमें कोई doubt है अबको, नो sir, बस, over, ठीक है, clear हो गया यह, yes sir, yes, सम में करवाता हूँ, एक, सम उसका हम, modulus भी निकालेंगे, argument भी निकालेंगे, अगर आप चाहो तो सम, polar form भी देख सकते हो, ठीक है, यह थोड़ा सा, अलेक टाइप का सम है, सम है, मैं नोट करता हूँ, देखवा, 1, प्लेस, आई, divided by 1, minus I, आप मुझे इतना करो, इससे simplify करके, मुझे इसको complex form में लिखके बताओ, चलो, इतना आप करके बताओ, तो इसको आपने निकालेंगे, इससे rationalize करके, राइट? येस, क्योंकि नीचे कभी, root वाला नमबर नहीं होना थी, ये आपने class 9 से बढ़ते हुए आ रहे हो है ना? और I मतलब root वाला नमबर, इसलिए इसको rationalize किया, आपने किस से क्या, क्या factor है rationalizing factor? 1 plus I by 1 plus 9, 1 plus I, फिर 1 plus I, solve करने के बाद आपको क्या मैला? 0 plus I, मतलब मैं simply इसको I भी बोल सकता, मुझे 0 plus I मिल गया, अच्छा, तो अगर हमारा complex number, let, Z is equal to 0 plus I, तो मैं इसको कार्टी सिंट फॉर्म में इसे क्या read करूँगा? 0,1, 0,1, good, और वो मुझे मिलेगा, positive x-axis part में, 0,1, तो फिर, since Z lie in the positive y-axis, positive y-axis in the argon plane, in the argon plane, therefore theta is what? क्या रप्रेजन तो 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 निचे ओता तो नेगटिव साइड में, minus pi by 2, है ना, x-axis का right side, positive side, 0, left side, जो negative है, वो, sorry, कितना? 180, तो अभी हमें ठीटा मिला, 90, तो यह मिलेगा, अब हम argument निकालते हैं, sorry, argument निकाल लिया, modulus निकालते हैं, तो modulus r is what, r is root over x square plus y square, लेकिन इसमें तो x तो 0 है, सिर्फ y में हम value डालेंगे, y में कितना डालेंगे, 1, चीक है, तो x में डालके कोई फायदा नहीं है, तो हम y में 1 डालते हैं, 1 square is 1, तो मुझे, जो mod है, वो 1 मिल गया, तो अब आप polar form बना सकते हो, polar form, ऐसे question में पूछा नहीं है polar form, बस हम ऐसी बना रहे हैं, तो z is equals क्या, r times cos theta plus i times sin theta, ये formula है, तो r में आप 1 डाल दो, और यहाँ पे cos pi by 2 plus i times sin pi by 2, बस over, यह हमारा answer आगया, ठीक है, तो मैं आप लोग को घर में करने के लिए कुछ sums देता हूँ, आप लोग उसे घर में करना, ठीक है, दो sum देता हूँ मैं आप लोग को, note करो, एक sum लिखो, 1 by 1 plus i, दूसरा sum note करो, 1 plus 2i, i upon 1 minus 3i, यह दो sum मैं आप लोग को घर में करने के लिए दे रहा हूँ, आप लोग इसे करके मेरे को, वाटसप करो इसका से, ठीक है? यह दो करें? यह से लोग अज की लिए हम लोग इतना ही करते हैं, थांकियो साँ, गुड नाइट, थांकियो साँ, यह दो में करते हैं, यह साँ, यह दो में करो अब करते हैं, यह सेयों साँ, यह साँ, झाल झाल